हेलो एवरीवन, मैं अनुराग तंवर और आशा करता हूँ आप सभी बढ़िया होंगे। तो जल्दी से शुरू करते हैं, मैं ज़्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा और ये वीडियो बड़ी क्विक फॉरवर्ड वाली होगी। आ, मुझे Windows 7 की सिस्टम को अपडेट करने के लिए एक बड़ी अच्छी ट्रिक पता चली है, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। हाँ, हालांकि मैं आपको बैकग्राउंड इसके डिस्क्रिप्शन में सारी वीडियोस वगैरह के डिटेल दे दूँगा, पर आप फिर भी उसमें चेक कर लेना। मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊँगा कि आप कैसे कैसे इसको सारी को कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में सबसे पहले तो मैं वीडियो का अपडेट डाल दूंगा, Windows 7 का किस तरह से अपडेट करना है वो आप वीडियो देख लीजिएगा। उसके बाद हम देखेंगे कि हम सी क्लीनर सी क्लीनर आपको चलाना है। सी क्लीनर आपको चलाना है कस्टम में और रजिस्ट्री में। उसके बाद रजिस्ट्री क्लीनर में आपको चलाना है, रजिस्ट्री में और अननेसेसरी में। ये दोनों की भी मैंने वीडियो बनाई हुई है, वो आप देख लीजिएगा वीडियो में। उसके बाद चलते हैं इसको बेस्ट परफॉर्मेंस के लिए कैसे एडजस्ट कर सकते हैं, ये भी मैंने आपको बताया हुआ है। ये क्विक कर रहा हूँ जल्दी जल्दी, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, वीडियो पूरी देखिएगा। एडजस्टमेंट में जाइए, परफॉर्मेंस सेटिंग, यहाँ पे आप इसको कस्टम में जाके आप ये चेक सेलेक्ट कर सकते हैं ताकि इसका जो व्यू है Windows 7 का ओवरऑल व्यूएबल एरिया है वो सारा आपको अच्छा लगे देखने में। एडवांस्ड में जाइए, सेटिंग में जाइए, यहाँ से टिक मार्क हटा के इस पे लगाइए और जितनी आपको यहाँ पे रिकमेंडेड रैम शो कर रहा हो उतनी आप इसमें लिख दीजिए और सेट कर दीजिए इसको। अप्लाई ओके कर देंगे तो ये अप्लाई हो जाएगी सारी। इसके बाद आपको एम एस कॉन्फिग में जाना है। एम एस कॉन्फिग में जाके एडवांस्ड में जब बूट एडवांस, एडवांस में जाके आपको ये टिक मार्क लगाओगे, टू सेलेक्ट कर लोगे, ओके अप्लाई कर दोगे। और प्लस आपको अब ये देखना है स्टार्टअप में, जैसे आप देख रहे हैं इसमें कि इंटेल के तीन शो कर रहा है और ये दोनों अलग प्रोग्राम इंस्टॉल्ड है उनके दिखा रहा है। तो ये टिक मार्क जो है आपके कम से कम जितने लगे होंगे, अब ये तो विंडोज़ के हैं तीनों, तो इसमें तो आप कुछ नहीं कर सकते, इसको छेड़ना भी नहीं है। इसके अलावा सी क्लीनर जो आपने जैसे इंस्टॉल किया हुआ है इसको आप जब चाहें चला सकते हैं, स्टार्टअप में रखना चाहें स्टार्टअप में भी रख सकते हैं। इसी तरह इंटरनेट डाउनलोड मैनेजर वगैरह या कोई भी आपने को डाला हुआ है तो उसको स्टार्टअप पे ना रखें, जब आपका मन करे जब चला लें तो वो ऑटोमेटिकली रन हो जाएगा। तो एक ये करना है आपको। इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको दोस्तों एक एंटीवायरस इंस्टॉल करना है। अगर आप कंप्यूटर पे करना चाहते हो, आ, ये आपको Windows 7 की अपडेट में भी हेल्प करेगा। आ, इसमें आपको लिखना होगा Avira antivirus free for Windows 7। जब आप इस पर क्लिक करोगे तो ये आपको करने के लिए बोलेगा, आप इसको फर्स्ट इसको लिंक को इसमें कर लेंगे और ओके करेंगे इसको, तो ये आपको डाउनलोड करने के लिए बोलेगा, आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे। और दोस्तों ये जो आपको अब शो करेगा यहाँ पे डाउनलोडर में, मैं अभी दिखा देता हूँ आपको। ये जैसे देखो इतना बड़ा नाम आ रहा है इसका, ये एवीरा, ये सारा इतना लंबा सिक्स पॉइंट टू एम बी का। आप इसको इंस्टॉल कर लेना, डाउनलोड कर लेना, इंस्टॉल कर लेना। और इसको Windows 7 में इंस्टॉल करने से पहले क्या दिक्कत होती है, इसमें दिक्कत ये आती है कि ये कहेगा कि आपके पास Microsoft का डॉट नेट फ्रेमवर्क 4.8 नहीं है, आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। जब आप ये आपको बोलोगे तो आप इसको इंस्टॉल करने के लिए बोल देना, तो ये इंस्टॉल कर देगा इसमें। और उससे पहले लेकिन आपको विंडोज़ की सारी अपडेट करनी होगी। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, मेरे भी सिस्टम पे विंडोज़ करप्ट हो गई थी कल और मैंने दोबारा से इंस्टॉल किया और सारा मैं आपको दिखाने के लिए ही कर रहा हूँ ये सारा। ये विंडोज़ अपडेट देखो, अभी भी इसमें छः विंडोज़ अपडेट शो कर रहा है ये वाली। और उससे पहले मैंने देखो ये कल दो दिन से मैं इसलिए वीडियो नहीं डाल पाया क्योंकि सिस्टम में कुछ दिक्कत आ रही थी और मैं चाह रहा था कि मैं इसी कंप्यूटर से बनाऊँ वीडियो। ये देखिए कितनी सारी विंडोज़ मैंने अभी अपडेट करी है कल परसों में सारी, जो मैंने आपको रोल बैक और कन्वीनियंस पैक और उससे पहले जो चार वो जो उसकी थी वो स्टेप बाय स्टेप सारे बताया है। वीडियो आप देख लीजिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। उसको अपडेट करने के बाद उसको मैंने दो दिन तक अपडेट किया और उसके बाद भी ये अपडेट आ रहा है। और जब आप एवीरा इंस्टॉल करोगे, एंटीवायरस अवीरा जब आप इंस्टॉल करोगे तो उससे पहले वो डॉट नेट फ्रेमवर्क 4.8 भी डालने के लिए बोलेगा, तो वो आप वो भी इंस्टॉल कर सकते हो। तो उसका फ़ायदा ये होगा कि आपके कंप्यूटर पे विंडोज़ भी अपडेट होगी, प्लस जो है आपका एवीरा एवीरा एंटीवायरस फ्री वाला वर्जन भी इंस्टॉल हो जाएगा। और उसको भी आप क्या करना कि ये जो है एम एस कॉन्फ़िग में स्टार्टअप में अगर आपके शो करता है तो यहाँ पे आप उसको एवीरा को टिक मार्क हटा सकते हो जब आपको ज़रूरत हो। जब आप अगर आप विंड इस Windows 7 पे ऑनलाइन कुछ पेमेंट वगैरह करते हो या कुछ ऑनलाइन सिक्योरिटी वगैरह यूज़ करते हो जिसमें आपको सिक्योरिटी चाहिए, तब एंटीवायरस ऑन करना, नहीं तो मत करना। अगर यहाँ पे आपको एंटीवायरस का शो नहीं करता है तो आप क्या करना है, एवीरा में जाके उसकी सेटिंग के अंदर स्टार्टअप में से उसको टिक मार्क हटा देना, तो वो आपका क्लियर हो जाएगा फिर वहाँ से। तो आपको इसका फ़ायदा ये होगा एवीरा एंटीवायरस इंस्टॉल करने का कि आपका विंडोज़ अपडेट होगी और डॉट नेट फ्रेमवर्क 4.8 आपके पे इंस्टॉल हो जाएगा, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। और इसकी Windows 7 को पैचअप करने में और उसको करने में बहुत बहुत अच्छा हेल्पफुल चीज़ है ये। तो ये आप करना। और एक चीज़ और मैं दिखाता हूँ आपको, मैंने देखो कुछ टाइम पहले बताया था कि हार्ड डिस्क में बैड सेक्टर हो तो आप उतना पोर्शन यूज उसको अनअलोकेटेड छोड़ दो। ये देखो मेरे कल कंप्यूटर पे जिसमें मैंने हार्ड डिस्क में जिसमें मैं वीडियो बना रहा हूँ इसी में ही प्रॉब्लम है और इसकी हार्ड डिस्क में ही प्रॉब्लम है। शुरू की हार्ड ड्राइव जो है इसकी प्रॉब्लम है, वो मैंने छोड़ के उस पर दोबारा से इंस्टॉल कर लिया और ये पूरा इंस्टॉल कर दिया मैंने विंडोज़। तो ये मैंने आपको दिया हुआ है, इसकी भी मैं वीडियो में डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, आप वो भी जाके चेक करना। तो ये दोनों चीज़ें हैं, वीडियो, वीडियो बहुत अच्छी है, आप के लिए बहुत हेल्पफुल भी होगी, आपका सिस्टम की परफॉर्मेंस अच्छी रहेगी। अगर हार्ड ड्राइव में कुछ दिक्कत है तो भी आप बेफिक्र होकर रॉबस्टली यूज़ कर पाएंगे अपने सिस्टम को। तो यही था आज की वीडियो में। अब सिस्टम में कल प्रॉब्लम आ गई थी और दूसरा सिस्टम में भी मेरे कुछ दिक्कत पहले से चल रही थी तो वो भी ठीक नहीं हो पाई, इसी वजह से दो दिन वीडियो लेट होगी, बाकी अब वीडियो आती रहेंगी। अभी देखो इसमें मेरे पास तीन सौ अठासी एम बी की पाँच छः अपडेट और आ गई Windows 7 की। तो ये मैं पिछले दो दिन से Windows 7 update कर रहा हूँ। रोल पैक, कन्वीनियंस पैक डालने के बाद और उससे पहले जो चार वो थी उसके डालने के बाद भी इतना मेरी विंडोज़ अपडेट हो रही है डेली बेसिस पे। और अगर आप चाहते हैं कि आपके में जेन्युइन का ना आए, जेन्युइन एडवांटेज, एडवांटेज वाला ना आए, तो ये वाली जो के बी नंबर होता है इसको आप राइट क्लिक करके और इसको हाइड कर सकते हैं जब यहाँ पे आपको शो करता है। आप सेटिंग में जाएं और यहाँ पे कर लें download update but let me choose whether to install them. जब आप ये करेंगे तो आपके पास है ना ये इंस्टॉल नहीं होगी अपडेट, लेकिन आपको व्यू को इसमें दिखा देगा कि आपके पास इस तरह से कि छः इंपॉर्टेंट अपडेट आप इंस्टॉल कर लो। जब आपको ये लगे नहीं इसमें जैसे दिखा रहा है nine seven one zero double three, इसको मैं अगर चाहता हूँ कि मैं इसको ना इंस्टॉल करूँ तो मैं क्या करूँ, सारे पे से टिक मार्क हटाया, इस पर लगाया और इसको राइट क्लिक करके हाइड अपडेट कर दिया और ओके अप्लाई कर दिया नीचे से। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि ये वाली अपडेट जो है फ्यूचर में मेरे कंप्यूटर पे इंस्टॉल नहीं होगी और ना दिखाई देगी। आप ऐसा भी कर सकते हैं अगर आपको इरिटेशन होती है उससे, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। तो आप ये देख लेना, कर लेना, जैसे भी हो। Windows 7 में अगर कुछ और अपडेट मिलेगा तो मैं ज़रूर बनाऊंगा वीडियो। तो Windows 7 को आप यूज़ करते रहें, मैं भी यूज़ कर रहा हूँ, हालांकि मेरे दूसरे सिस्टम पे विंडोज़ 10 भी है। तो Windows 7 आप यूज़ कर सकते हैं और बेफिक्र होकर करो, कोई दिक्कत नहीं है। मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों। सब्सक्राइब ज़रूर करें, थोड़ा सा मेरे लिए भी रहता है, और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट कर सकते हैं कि वीडियो अच्छी लगी या नहीं लगी, तो ये तो अलग बात है ही, आप कर देंगे वो तो मुझे पता है। तो मिलते हैं वीडियो में, अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए गुड बाय।